अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय चैनल. आज हम बनाएँगे बहुत ही डिलीशियस और मज़े के बनते ये chicken shawarma, जो बहुत ही easy recipe है। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। शुरू करते हैं हम इसे बनाना। यहाँ पे मैंने चिकन तंदूरी और chicken dana masala लिए हैं। यहाँ पे मैंने एक किलो बोनलेस चिकन लिए है क्यूब में कटे हुए। यहाँ पे मैंने डाला है soya sauce, onion powder, optional है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। Red chilli powder, Jeera powder, Garam masala powder, chicken tandoori powder, chicken dana powder, Black pepper powder add कर देंगे हम इसमें, थोड़ा सा नींबू का रस, रेड फ़ूड कलर, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, वैसे भी स्किप कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, Ginger garlic paste और दही ऐड कर देंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप घर के मसालों के बनाना बनाना चाहते हैं तो आप चिकन तंदूरी और chicken dana masala स्किप भी कर सकते हैं। ये डालने से ये ज़्यादा डिलीशियस चिकन हमारा बनता है। अब दो से तीन घंटे के लिए हम इसे मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। अब हम Red Sauce बना लेंगे shawarma के लिए। यहाँ मैंने पाँच से छः Dry red chilli ली है, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली है। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे इसमें हम, नींबू का रस और हाफ टेबल स्पून हमने इसमें डाला है Tomato ketchup और इसे स्मूथ पेस्ट बना लेंगे हम इसे। इसकी अब स्मूथ पेस्ट रेडी है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर देंगे। हमें इस सॉस को ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, इसलिए हम थोड़ा पानी ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब Red Sauce हमारा रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं अभी अच्छी तरह से रेडी है Red Sauce हमारा shawarma के लिए। अब यहाँ पे हम Tahini Sauce बना लेंगे shawarma के लिए। यहाँ पे मैंने सफ़ेद तिल लिए हैं, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, टू टेबल स्पून जितना मैंने इसमें ऑयल डाला है। आप ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं या रेगुलर ऑयल भी डाल सकते हैं। और इसकी हमने स्मूथ पेस्ट बना ली है। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक, नींबू का रस, सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे दही और इन सारे दही को भी अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया इसमें। अब इसमें हम मेयोनीज ऐड कर देंगे।
और इसे भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम मिक्स हर्ब ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो पार्सली भी डाल सकते हैं, फ्रेश या ड्राई, जो आपको पसंद है। मैं मेरे पास यहाँ पे मिक्स हर्ब है तो मैं वो ऐड कर रही हूँ। इन सारी चीज़ों का अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब रेडी था हमारा Tahini Sauce. अब इसमें हम सलाद बनाएंगे shawarma के लिए। यहाँ पे मैंने वन हाफ कप गाजर लिए स्लाइस में कटे हुए। यहाँ पे मैंने वन थर्ड कप प्याज लिए, वन थर्ड कप जितना हमने इसमें लिया है कैप्सिकम, और वन हाफ कप लिया है हमने इसमें कैबेज। अब एक Vinegar थोड़ा सा ऐड कर देंगे हम, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा Black pepper डाल दिया हमने इसमें, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। मैं ऊपर से थोड़ा वेजिटेबल ऑयल भी ऐड कर रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं वरना स्किप कर सकते हैं। अब सलाद को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब रेडी है हमारा सलाद। यहाँ पैन पे मैंने वन टीस्पून जितना बटर ऐड किया है और वन टीस्पून जितना हम इसमें ऑयल भी ऐड कर देंगे। दो घंटे हो चुके हैं, चिकन हमारा अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है। अब बटर भी अच्छी तरह से हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे, पैन में डाल देंगे चिकन को। और जब तक चिकन गले ना आए तब तक हम बीच बीच में चलाते हुए इसे पका लेंगे। हम इसे ढक के पकाएंगे। पच्चीस से तीस मिनट हो चुके हैं, चिकन हमारा अच्छी तरह से पक चुका है। अब चिकन को हमने साइड में निकाल लिया है, थोड़ी सी हमने ग्रेवी जो है वो बचा के रखी है। अब हम चिकन को ग्रिल कर लेंगे। हम एक ग्रिल में थोड़ा थोड़ा चिकन डाल रहे हैं, उसे अच्छी तरह से मिक्स, अच्छी तरह, आई एम सॉरी, पर अच्छी तरह से हम इसे ग्रिल कर लेंगे। जब तक इसमें गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स ना पड़ जाए तब तक हम चिकन ग्रिल करेंगे। ध्यान रखिएगा चिकन आपका जल ना जाए। अब हम पलट के दूसरी तरफ ग्रिल कर लेंगे चिकन को अच्छी तरह से।
और थोड़ा सा बटर डाल देंगे हम चिकन के ऊपर। आप चाहे तो डाल सकते हैं, वरना आप उससे में ऑयल भी डाल सकते हैं। बटर से इसमें ज़्यादा अच्छा स्वाद और खुशबू आती है। चिकन अब हमारा अच्छी तरह से हमने ग्रिल कर लिए है सारे इस तरह से। इसमें हम एक पैन में निकाल लेंगे। सारा चिकन ग्रिल हो चुका है। अब इसे हम टुकड़े कर देंगे चिकन के। कुछ इस तरह से हम चिकन को काट लेंगे। सारे चिकन को हमने टुकड़े छोटे छोटे कर दिए। अब ग्रेवी में हम चिकन डाल देंगे। फ्लेम को हम हाई रखेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अब चिकन हमारा अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। यहाँ पे मैंने shawarma का डो बनाया था shawarma शीट्स के लिए। अगर आप चाहे आप घर की भी ले सकते हैं और बाहर के भी shawarma शीट ले सकते हैं। अगर आप घर पे बनाना सीखना चाहते हैं तो आप इस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँगा। अब हम थोड़ा सा डस्ट कर चुके हैं पाउडर। फ्लावर को हमने अच्छी तरह से डस्ट कर लिया। अब इसे बेल लेंगे अच्छी तरह से हम। ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा पतला हमें शीट रखनी है। ये अच्छी तरह से हमने इसे बेल लिया। अब एक पैन को अच्छी तरह से हमने गर्म करने के लिए पहले ही रख दिया था। अब इसमें थोड़ा थोड़ा हम ऑयल ऐड कर देंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ऑयल हमें रखना है इसमें। अब इसे हम पलट लेंगे। वापस से थोड़ा ऑयल ऐड कर देंगे इसके ऊपर। अब ये अच्छी तरह से पक चुका है हमारे। वैसे ही बना लिए सारे shawarma शीट्स। अब इसमें हम Red Sauce ऊपर लगा लेंगे shawarma शीट्स के ऊपर। ये स्पाइसी सॉस है, आप ज़्यादा चाहे तो ज़्यादा ऐड करें, थोड़ा चाहे तो थोड़ा ऐड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब इसमें हम Tahini Sauce डालेंगे थोड़ा सा, उसे अच्छी तरह से हम स्प्रेड कर देंगे। और इसमें हम थोड़ा सा चिकन डाल देंगे।
अब सलाद ऐड कर देंगे इसके ऊपर। अब हम इसे रोल कर लेंगे इस तरह से। रेडी है गर्मा गर्म हमारा shawarma. बहुत ही easy recipe है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ गाइस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हमारी न्यू रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching.